Definition of tax. आपने सोचा होगा पहला चैप्टर पहले दिन पढ़ना था हमने, लेकिन अच्छा जी, definition of tax. Tax is defined as follows. पहले तीन चैप्टर्स में से दस नंबर का सवाल आता है, सेल्स टैक्स में से तीस नंबर का और इनकम टैक्स में से साठ नंबर का। Tax is defined as follows. ये टैक्स की डेफिनेशन है। Tax is a collection of share of individual and organisation income by government under authority of law. तो जो गवर्नमेंट हमसे टैक्स कलेक्ट करती है that is called as tax. Tax is used by government for increasing revenue. Tax से हुकूमत का रेवेन्यू बढ़ जाता है under to promote welfare and protection of its citizens. अच्छा जी, टैक्स का सबसे बड़ा ऑब्जेक्टिव होता है, टैक्स का सबसे बड़ा ऑब्जेक्टिव होता है हुकूमत का रेवेन्यू इकट्ठा करना। लेकिन हम आज पढ़ेंगे non revenue objectives of tax, यानी नॉन रेवेन्यू ऑब्जेक्टिव्स भी हैं। असल ऑब्जेक्टिव टैक्स लगाने का पूरी दुनिया की हुकूमतों का होता है रेवेन्यू इकट्ठा करना, but there are some non revenue objectives. ये जो नॉन रेवेन्यू ऑब्जेक्टिव्स हैं ये दिए हुए हैं बारह, ये बारह नॉन रेवेन्यू ऑब्जेक्टिव्स हैं। ये दो तीन बातें ऊपर लिखी हुई हैं, ये ऐसे ही तमहीद बांधने के लिए लिखी हुई हैं, जैसे बात बंदा शुरू कर रहा हो तो इधर उधर की मारता है, तो ये वो वाली बातें लिखी हुई हैं। असल जो ऑब्जेक्टिव्स हैं नॉन रेवेन्यू ऑब्जेक्टिव, जब पेपर में सवाल आता है तो इन बारह में से आपने लिख के आने हैं। The main purpose of the tax is to collect revenue. सबसे बड़ा मकसद हुकूमत का टैक्स लगाने का हम लोगों से ये होता है कि हुकूमत के पास रेवेन्यू यानी हुकूमत के पास पैसा इकट्ठा हो। द गवर्नमेंट लेवीज टैक्स, हुकूमत टैक्स लगाती है। लेवी का लफ्ज़ बार बार आता है, टैक्स लगाना इसे कहते हैं। हुकूमत टैक्स लगाती है टू अचीव फॉलोइंग ऑब्जेक्टिव्स, ये ऑब्जेक्टिव्स अचीव करने के लिए। टू कलेक्ट रेवेन्यू, हुकूमत का रेवेन्यू इकट्ठा होता है और चलाती है फिर हुकूमत गवर्नमेंट। टैक्स एक आला है फॉर इम्प्लीमेंटिंग इट्स पॉलिसीज, हुकूमत की पॉलिसीज इंप्लीमेंट करने के लिए एक आला यूज़ होता है। मिसाल के तौर पे हुकूमत की पॉलिसी है सड़क बनाना, तो अब अगर सड़क बनाना हुकूमत की पॉलिसी है तो इसके लिए टैक्स जो है वो उसके मुताबिक रिकवर करेगी आपसे। जितनी ज़्यादा सड़कें बनानी होंगी उतना ज़्यादा टैक्स रिकवर करेगी। Tax is used for fair distribution of wealth. Tax का मकसद है फेयर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ, मतलब कि टैक्स जो है वो अमीर लोगों से लिया जाता है और गरीब लोगों में बांटा जाता है। तो tax is used for fair distribution of wealth. ये क्या वजह है, ऐसे क्यों नहीं मूव करा?
अच्छा, okay. In addition to finance government expenses, government अपने खर्चे पूरे करने के साथ साथ टैक्स को यूज करती है इन मकासद के लिए। चलें जी, अब मिसालें आपने देते रहना है। Government can encourage production of certain goods by introducing exemptions. मिसाल दें, एग्रीकल्चर। एग्रीकल्चर को हुकूमत प्रमोट करती है बाय इंट्रोड्यूसिंग एग्जेम्पशन। मिसालें छोटी छोटी लिखते रहें साथ साथ। By charging high tax rate on imports, imported गाड़ियां, government can encourage local purchase. तो इंपोर्टेड गाड़ियों को डिस्करेज करने के लिए हुकूमत ने टैक्स रेट बढ़ाए हुए हैं ताकि लोग जो है वो आ, लोकल गाड़ियां पसंद करें, मेहरान पसंद करें, कल्टस पसंद करें, सिटी पसंद करें। Taxes can be used to reduce inequalities in distribution of wealth. वही बात कि अमीरों से टैक्स लिया जाता है, गरीबों में बांटा जाता है, तो इससे inequalities in distribution of wealth ख़त्म हो जाती हैं। यानी अमीरों के पास से पैसे चले जाते हैं, गरीबों के पास पैसे आ जाते हैं। Tax prevents wealth being concentrated in few hands of rich, वही वाली बात। Through tax government can encounter the effect of inflation and depression. Tax के जरिए हुकूमत इन्फ्लेशन और डिप्रेशन को ख़त्म कर सकती है। मिसाल के तौर पे कोई चीज़ है जो महंगी हो गई है तो इसे क्या कहेंगे? इन्फ्लेशन। तो गवर्नमेंट अगर टैक्स इसका कम कर दे, मिसाल के तौर पे चीनी है, महंगी हो गई है, गवर्नमेंट इसका टैक्स रेट कम कर दे तो फिर चीनी बेचने वाले भी चीनी सस्ती बेचेंगे, तो इन्फ्लेशन इससे क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी। कर सकती है, आगे करे ना करे हुकूमत की अपनी मर्जी है, ये एक हल है।
इन्फ्लेशन सर ज़्यादा ही हो जाती है।
इन्फ्लेशन महंगाई है, महंगाई अगर बढ़ गई है तो गवर्नमेंट क्या करे? गवर्नमेंट को चाहिए कि टैक्स रेट कम कर दे। जब टैक्स रेट कम कर देगी गवर्नमेंट तो फिर महंगाई भी कम हो जाएगी। हाँ, वो भी कह सकते हैं,
डिमांड भी तो सर हो नहीं जाएगी इन्फ्लेशन।
वो तो अलग बात है ना। इन्फ्लेशन में एक इम्पैक्ट तो टैक्स का भी होता है ना, डिमांड सप्लाई का एक इम्पैक्ट होता है, एक इम्पैक्ट टैक्स का भी होता है। अब चीज़ें महंगी हैं तो उसमें टैक्स का अपना रोल है, तो वो वाला रोल तो प्ले कर सकती है ना गवर्नमेंट। तो इन्फ्लेशन थी ज़्यादा, गवर्नमेंट ने सोचा टैक्स कम करके इन्फ्लेशन पे कंट्रोल कर लें। ये एक टूल अवेलेबल है हुकूमत के पास, लगाए ना लगाए मर्जी है, it's up to Shehbaz Sharif will. Okay, depression की भी इसी तरह मिसाल है, लेकिन छोड़ें पर डिप्रेशन को, पहले बड़े डिप्रेशन है। अच्छा, to promote science and invention, education system, health care system, energy system and military defence. इसकी मिसाल दें जी सेक्शन पॉइंट सेवन की।
सेक्शन 62, सेक्शन 62 में लिखा हुआ था, देख रहे हैं इधर, सेक्शन 62 में लिखा हुआ था आपने शेयर्स बाय करने हैं पाकिस्तान की कंपनी के, शायद आपको याद हो, पाकिस्तान की स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड होनी चाहिए कंपनीज, शेयर बाय करने हैं पाकिस्तानी कंपनी के, याद आ रहा है थोड़ा थोड़ा, तो इसलिए it can be use to discourage investment abroad. अब लोग बाहर में पैसा इसलिए इन्वेस्ट नहीं करते कि पाकिस्तान में पैसा इन्वेस्ट करेंगे तो टैक्स माफ होगा। तो सेक्शन 62 इसकी मिसाल है। Tax can be used as a bargaining tool in trade negotiation with other countries. Ji, Chinese in Pakistan मौजूद थे कुछ लोग, टैक्स बाय पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने कम लगाया। चाइना वाले पाकिस्तान आए हुए थे तो पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने टैक्स कम लगाया। बदले में पाकिस्तानी जब चाइना गए तो टैक्स बाय चाइना गवर्नमेंट कम लगेगा, बदले में वो हुकूमत कहेगी कम लगा देंगे। इससे ट्रेड प्रमोट होगी, इससे ट्रेड प्रमोट होगी। ये थोड़ा सा मुश्किल सा पॉइंट है, ऑनलाइन वाले अक्सर जब कभी व्हाट्सएप ग्रुप होते थे उनके, अब तो जूम मीटिंग होती है, तो ये वाला सवाल बार बार पूछते थे, पॉइंट नंबर 8। तो इसलिए पॉइंट नंबर 8 को एक ही दफ़ा तफसील से नोट कर लें ताकि बार बार आप डिस्टर्ब ना हो। चाइनीज़ लोग हैं पाकिस्तान में, तो पाकिस्तान के गवर्नमेंट ने टैक्स कम लगाया, तो पाकिस्तानी जब चाइना में जाएंगे तो चाइना की गवर्नमेंट भी कम टैक्स लगाएगी।
अच्छा जी, tax can be used as a bargaining tool. Bargaining हो रही है ना, ये इधर बेनिफिट दे रहे हैं, बदले में ये लोग इधर बेनिफिट दे रहे हैं। Tax can be used as a bargaining tool in trade negotiation with other countries. Trade negotiation हो रही है, यानी कि ट्रेडिंग बढ़ रही है दोनों मुल्कों के दरमियान थ्रू नेगोशिएशन। नेगोशिएशन में ये तय पाया है कि तुम्हारे बंदे इधर आएंगे हम टैक्स माफ़ करेंगे, हमारे बंदे उधर जाएंगे तुम टैक्स माफ़ करना। अगला सारा तो आसान है। Tax laws can be used for documentation of economy. इसकी मिसाल हमने अदर सोर्स के चैप्टर में पढ़ी थी कि loan transferred otherwise than by banking channel will be considered as income. शायद आपको याद हो, लोन अगर, अ, otherwise than by banking channel transfer होगा तो वो इनकम में ऐड होगा। Government can discourage use of harmful goods by levying heavy rate of taxes on certain sectors. हुकूमत कुछ सेक्टर्स के ऊपर हैवी रेट ऑफ टैक्स लगा सकती है हार्मफुल गुड्स में। हार्मफुल गुड्स सिगरेट्स, सिगरेट लिख लें किताब पे, किसने पहला सफ़ा खोलना है, दरमियान में से सफ़े खोलता है, कोई खोलता भी है तो। Government can discourage the use of cigarettes by levying heavy rates of taxes on certain sectors. Taxes can be used to discourage certain undesirable sectors. वही मिसाल सिगरेट्स, रेपिटेशन है। Government can encourage research and development by introducing tax credit. मिसाल दें जल्दी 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 जल्दी, मिसाल मिसाल मिसाल। चैरिटेबल नहीं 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 नहीं, research and development. Full time teacher, full time teacher अगर रिसर्च इंस्टीट्यूट में था तो आपको याद होगा पच्चीस परसेंट टैक्स माफ़ है। Full time teacher research institute में पढ़ा रहा था।
सर ये जो है रिसर्च है ये एनपीओ होनी है मस्ट है कि नहीं एनपीओ नहीं ये रिसर्च
एनपीओ से मुराद आपका नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है। हाँ तो क्या पूछ रहे हो आप? नहीं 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 नहीं, ये ज़रूरी नहीं है, बिजनेस के चैप्टर में हम इसको पढ़ेंगे, ज़रूरी नहीं है।
तो सर अगर एनपीओ होगी तो
अच्छा अच्छा, ये ना आपने याद करना है नीचे वाला टेबल। सैलरी इनकम पे टैक्स, सैलरी इनकम पे टैक्स लगाने का क्या मकसद है हुकूमत का? रेवेन्यू इकट्ठा करना। Money transferred not through banking channel is considered as income. Loan आप अगले को दें कैश में तो ये इनकम में डल जाता है। इसका मकसद क्या है हुकूमत का? कि इकोनॉमी में जो बातें हो रही हैं उनकी डॉक्यूमेंटेशन हो सके और ऐसा ना हो कि एक दूसरे को पैसे दे रहे हैं और उसका सबूत ही कोई ना हो। बैंक से जाएगा फिर तो सबूत अवेलेबल होगा।
टैक्स ऑन मूवेबल एसेट्स, इसका क्या फायदा है? Fair distribution of wealth. Movable asset क्या है? ज्वेलरी। ज्वेलरी के ऊपर टैक्स क्यों लगाया जाता है? ताकि अमीर लोगों ने ज्वेलरी खरीदी हुई है वो टैक्स दें बेचने के ऊपर ज्वेलरी, और गरीबों को हम टैक्स दें उसमें से पैसे। लग्जरी गुड्स पे हाई टैक्स क्यों है? लग्जरी गुड्स पे कि लग्जरी गुड्स की इंपोर्ट डिस्करेज हो। रिसर्च अगर खर्चे के तौर पे माइनस हो जाए, ये हम बिजनेस के चैप्टर में पढ़ेंगे, रिसर्च अगर खर्चे के तौर पे माइनस हो जाए तो इससे रिसर्च क्या होगी? इनकरेज होगी, डिस्करेज होगी? इनकरेज होगी। अगर आप एक्सपोर्ट्स को एग्जेम्प्ट कर दें तो इससे क्या फायदा होगा? एक्सपोर्ट्स को एग्जेम्प्ट कर दें तो एक्सपोर्ट्स प्रमोट होंगी। अगर आप चैरिटी पे टैक्स माफ कर दें सेक्शन 61 में जैसे किया हुआ है हमने, तो इससे क्या फायदा होगा? कल्चर डेवलप होगा चैरिटी करने का। अगर आप tax credit on investments in shares promote करें, ये क्यों आ गया? हाँ, हम तो अभी इन्ना लिल्लाह। Tax credit on investment in shares, इसका मकसद क्या होगा? Promote investment in listed company, section 62। अगर एग्जेम्प्ट कर दिया जाए सॉफ्टवेयर की एक्सपोर्ट तो इससे फायदा क्या होगा? सॉफ्टवेयर की एक्सपोर्ट पे हमने कोई टैक्स टुक्स माफ किए हैं, मैं 100% टैक्स माफ किया हुआ है शायद, तो इससे फायदा क्या होगा? प्रमोट होगी खाला जी की इंडस्ट्री, सॉफ्टवेयर की इंडस्ट्री। बाबा जी का नाम क्या था? आदम स्मिथ। उन्होंने एक किताब लिखी थी कौमों के पैसे, और लेके गायब नहीं। आदम स्मिथ ने एक किताब लिखी थी कौमों के पैसे, उसमें उसने चंद बातें की थी। इन बातों को हम चैप्टर 3 में पढ़ेंगे डिटेल से, तो इस चैप्टर में उन बातों को करने की ज़रूरत नहीं है जो बातें हमने चैप्टर 3 में पढ़नी है, तो इसलिए इसको छोड़ें। जी भाईजान, टैक्स मुल्क की तरक्की में कैसे हेल्प आउट करता है? Tax as means for development, बता दें टैक्स मुल्क की तरक्की में कैसे हेल्प आउट करता है? Tax incentives for agro based projects, मतलब एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर इससे प्रमोट होगी। Next, charities can be encouraged by providing tax credit on them. Next, imposing high custom duty, imposing high custom duty. भाई कॉन्सेप्ट पे फोकस करो, वो सोच रहा है कि येलो और स्काई ब्लू मिलता है तो ग्रीन होता है। कॉन्सेप्ट पे फोकस करो, देख लेते हैं आज सारे तजर्बे कर लेते हैं, आज वेले हैं हम, किस किस को किससे मिलाना है जरा बताएं। स्काई ब्लू कर लिया, और कौन सा डालना है इसमें? ऑरेंज डालना है। ऑरेंज डालने से क्या बनेगा? काला हो गया, ठीक है। और, और ब-, कर लें जितने तजर्बे कराने हैं करा लें। और ये ग्रीन पकड़ना है, ग्रीन जी। इसके बाद अच्छा ये पिंक पता नहीं क्या हो गया, चलें आगे, सीए करें। तो imposing high rates of custom duty on import of luxury items will encourage the local manufacturing. Taxing Amir at rich rate, at high rate, sorry, and low income group at lower rate. Next, government can mark the areas as tax free zones. Sialkot लिखें, टैक्स फ्री जोन है। सियालकोट में अगर आप स्पोर्ट्स की चीजें बनाएंगे तो फिर आपको टैक्स माफ होगा। Export processing zone, tax free zone. Government can mark areas as tax free zones और industrial zones and economic zones to provide tax incentives, to provide tax incentives in such areas. इससे फायदा क्या होगा? इससे फायदा ये होगा, it will encourage business concerns, ये इनकरेज करेगा बिजनेस कंसर्न्स को to establish businesses that will bring employment opportunities. Next, investment in new shares, कौन सा सेक्शन था? 62। Investment in new shares can be encouraged through introducing tax credits. और investment in new plant and machinery can be encouraged through introducing the tax credit. ये कौन सा था? ग्रीन फील्ड वाला 65 जी था, ई था, डी था, कौन सा था? जी, 65 जी। तो इसकी मिसाल लिखें section 65 G, section 65 G, 65 G. Okay, kinds and structures of taxes. Proportional tax, कौन सा टैक्स ही?
Proportional.
Proportional tax. Proportional tax है भाईजान डिविडेंड वाला। डिविडेंड के ऊपर टैक्स रेट कितना है?
Fifteen percent.
15%। तो ये जो 15% है ये फ्लैट टैक्स है ना, एक ही रेट है। लेकिन प्रोग्रेसिव टैक्स कौन से हैं?
Table one और टू वन और
टेबल 1 एंड 2। प्रोग्रेसिव क्या मतलब?
बढ़ते।
जैसे जैसे इनकम ज्यादा होती है वैसे वैसे टैक्स क्या होता रहता है? बढ़ता रहता है। तो ये जो डिविडेंड वाला है, it is a tax where the rate of tax is fixed. Crore रुपया डिविडेंड कमाए तो पंद्रह परसेंट, एक अरब कमाए तो पंद्रह परसेंट, एक खरब कमाए तो पंद्रह percent.
पंद्रह
A fixed rate is applied on person's income whether the income is high or whether the income is low. Under this system, people who earn more are not charged at high percentage as compared to progressive tax. Progressive tax में तो कहानी ही हो रहा है। Okay, next. Progressive tax क्या होता है? टेबल वन और टू, जीरो से चार लाख वाले के लिए जीरो परसेंट था और बढ़ते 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 थर्टी फाइव परसेंट तक भी चला गया था। तो यहाँ अमीरों से ज्यादा टैक्स मांगा जा रहा है। डिविडेंड में अमीरों से ज्यादा टैक्स नहीं मांगा जा रहा। अमीर हो गरीब हो, डिविडेंड कमाए कितने परसेंट टैक्स है? Fifteen percent. It is a tax in which the tax rate increases as the income base increases. A progressive tax takes a larger amount of tax from Amir group as compared to Garib group. This tax proportion, uh, proportionately equal to person's status in society. Status ज्यादा है तो आपको टैक्स ज्यादा देना पड़ेगा, स्टेटस आपका कम है तो आपको टैक्स कम देना पड़ेगा।
कम
रिग्रेसिव टैक्स क्या होगा?
इनकम ज़्यादा और कम टैक्स।
ये रिग्रेसिव टैक्स है जी, रिग्रेसिव टैक्स, पुट्ठा, उल्टी, उल्टा।
नहीं कह रहे सर टैक्स दे ऐसा नहीं था सर
<laughs> अच्छा, और के सवाल? अच्छा भाई, जो जीरो से दस लाख कमाएगा उसके लिए कितना टैक्स रेट है?
ट्वेंटी फाइव
पच्चीस फीसद। और जो दस से बीस लाख कमाएगा उसके लिए पंद्रह परसेंट, और जो बीस लाख से ज्यादा कमाएगा उसके लिए जीरो परसेंट टैक्स।
पंद्रह ज़ीरो
क्लियर? तो ये किस मुल्क में होता होगा? जिस मुल्क में लोग हड हरा, सॉरी, जिस मुल्क में लोग सुस्त हैं, काम नहीं करते, उस मुल्क में ये होता है। जो बंदा सुस्त है, दो लाख, तीन लाख, चार लाख कमा रहा है, हुकूमत कहती है शर्म नहीं आती काम कर, वो दिन रात एक करता है और दिन में पच्चीस पच्चीस घंटे काम करता है। अब जब वो दिन में पच्चीस घंटे काम करता है तो हिम्मत करके ग्यारह लाख कमा लेता है। हुकूमत कहती है वेल डन, आपने हमारे कहने पे अमल किया, हम आपका टैक्स रेट कम कर देते हैं। फिर हुकूमत इसको ज़्यादा और मोटिवेट करती है कि तुम्हारे में फिर दोबारा वो आती जा रही है जो मैंने बोला था, तो तुम्हारे में वो चीज़ दोबारा आती जा रही है, तो खुदा के लिए तुम दिन रात एक करो और ज़्यादा काम करो। वो हिम्मत करके बीस लाख से ऊपर कमाता है तो हुकूमत उसको जफी डालती है, सारे पैसे आप रखो, हम आपसे टैक्स नहीं लेंगे। तो इस मुल्क में अमीरों से टैक्स नहीं मांगा जा रहा, गरीबों से टैक्स मांगा जा रहा है। गरीबों की बजाय अगर आप अगर आप सुस्त बंदे लिख लें वो ज़्यादा बेहतर है। तो सुस्त बंदों से कम टैक्स, ज़्यादा टैक्स मांगा जा रहा है, और जो सही बंदे हैं कमाने वाले उनसे टैक्स कम मांगा जा रहा है या बिल्कुल नहीं मांगा जा रहा। So that is regressive tax. अगर दुनिया के किसी मुल्क में है तो that is regressive.
नहीं, पाकिस्तान में तो कोई नहीं है। ओके, भाई का डाइवर्सिफाइड एक्सपोजर है। अच्छा चलें जी, regressive tax, it is a tax, ये भी टैक्स होता है। It is a tax where the tax rate decreases as the amount of income increases. The higher income pays less in
taxi.
the higher income pay the higher income group pays less in taxes than the lower income group. Regressive tax imposes greater burden on the गरीब। गरीब की जगह सुस्त लिख लें, ज्यादा बेहतर है। पेपर में गरीब ही लिखिएगा। Principles for levy of tax, tax लगाने के असूल, principles for levy of benefit principle, ability to pay principle and equal distribution principle. Ability to pay principle, table 1 and 2, table 1 and 2. Equal distribution principle, dividend at the rate of 15%. चलें जी, ability to pay principle, this tax should be based on ability to pay. It means that a person who is earning more should pay more. Progressive tax rates are an example of it. वही जो ऊपर पढ़े हैं। Equal distribution, it says that income and taxes should be taxed on a fixed rate, dividend. Therefore, people who earn more shall pay more but not at high rate. The people who earn more shall pay more. Crore वाला 15% लगाएगा तो फिगर 15 लाख आएगी, 2 करोड़ वाला 15% लगाएगा तो फिगर जो है वो 30 लाख आएगी। पे ज्यादा तो कर रहे होंगे लेकिन रेट ज्यादा नहीं होगा। हालांकि प्रोग्रेसिव में रेट ज्यादा है। तो ये प्रोग्रेसिव का ऊपर, ऊपर इसका प्रोग्रेसिव नाम लिखा हुआ था, इधर एबिलिटी टू पे प्रिंसिपल, और इसका नाम ऊपर फ्लैट रेट लिखा हुआ था, इधर इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन प्रिंसिपल। हाँ कर लें कोई। Benefit principle, benefit principle, benefit principle ये होता है कि जो बंदा आ, क्या कहते हैं ज्यादा बेनिफिट ले रहा है वो ज्यादा टैक्स दे। मिसाल के तौर पे हाईवे है, कोई कहता है जी मैंने जाना है लाहौर से ब्लैक शाह काकू, काला शाह काकू, तो काला शाह काकू तक के आपको 50 रुपए ले लेंगे। चलो जी आपने जाना है पिंडी तक तो आपसे 4000 रुपये ले लेंगे, पेशावर तक जाना है आपसे 4500 ले लेंगे। तो जो बंदा ज़्यादा बेनिफिट लेगा उससे ज़्यादा टैक्स लिया जाएगा। जो बंदा टीचर के ज़्यादा करीब बैठेगा उससे ज़्यादा फीस ली जाएगी। ओके, तो अब मोहतरम ये पढ़ लें। This principle says that tax should be based on the benefits received. It means that those who receive the greatest benefit from the government project should pay the more. The most, the benefit principle is commonly used for highways, libraries, etc. ये आमतौर पे हाईवेज और लाइब्रेरीज के ऊपर लगता है। लाइब्रेरीज में भी कुछ मुल्कों में बैठने पे टैक्स होता है, ज़्यादा बैठोगे ज़्यादा टैक्स, पता नहीं अजीब मुल्क है। अच्छा, अगर मोटरवे पे एबिलिटी टू पे प्रिंसिपल लगे तो कैसे लगेगा? अगर मोटरवे पे एबिलिटी टू पे प्रिंसिपल लगे तो फिर ऐसे लगेगा, ना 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 ना, पे-, लंबी ट्रैवल नहीं, तू बात का मतलब समझा नहीं, तू समझा नहीं मतलब। एबिलिटी टू पे प्रिंसिपल का मतलब ये नहीं है। एबिलिटी टू पे प्रिंसिपल का मतलब ये है, मिसाल के तौर पे आप एक बंदा कहता है जी मैंने प्राडो पे जाना है, तो भाई तू पिंडी का दस हजार दे। दूसरा बंदा कहता है मैंने होंडा पे जाना है, तो भाई तू पिंडी का छह हजार दे। तीसरा बंदा कहता है मैंने कल्टस पे जाना है, भाई तू तीन हजार दे। एक बंदा कहता है मैंने मेहरान पे जाना है, भाई तू एक हजार दे। एक बंदा कहता है मैंने एफ एक्स पे ऊपर जाना है, ये ले पचास रुपए पकड़, रास्ते में बोतल पी ली। तो it will be called as कौन सा principle? Ability to pay principle. जिसमें एबिलिटी है पे करने की वो पे करे, जिसमें नहीं है एबिलिटी पे करने की उसको हमारी तरफ से पैसे। करेक्टरिस्टिक्स ऑफ टैक्स लॉज बोलें जरा। Characteristics of admin and compliance cost should be low. FBR का दफ्तर होगा कोई ना कोई, एफबीआर का ऑफिस, एफबीआर का ऑफिस देखते हैं, आज वेले बैठे हुए हैं, जरा नेट शेयर करना अपना। चलो मैं लगा लेता हूँ अपना, छोड़ो यार रहने दो यार। अच्छा जी, एफबीआर का ऑफिस, तो कहते हैं एफबीआर का ऑफिस जो है वो लश पश नहीं होना चाहिए। एफबीआर का ऑफिस लश पश नहीं होना चाहिए। पता चले एफबीआर के ऑफिस के अंदर जो है वो स्पेन से टाइलें आ रही हों और जो है वो पता नहीं किस मुल्क से जो है वो सिंक आ रहा हो और कहाँ से जो है वो इसके अंदर जो है वो पंखे आ रहे हों और ज़बरदस्त किस्म के इंपोर्टेड एसी लगे हों। तो अगर कहते हैं एफबीआर के अंदर ये हो रहा होगा तो फिर गड़बड़ है। तो कहते हैं सादा रखो, ये देखो सादा सा ऑफिस, ये सादा सा, ये कुर्सियां लाइन है तो थल्ले, बस सादा सा रखो काम, आप किन चक्करों के अंदर पड़े हो। तो कहते हैं एफबीआर के ऑफिस को सादा से सादा रखो। Admin and compliance cost of FBR office should be low, कम होनी चाहिए। ये ना हो कि कमिश्नर की तनख्वाह ही दस लाख रुपया है तो फिर एफबीआर का दफ्तर अपने पांव पे नहीं खड़ा हो सकेगा।
टैक्सेस क्या होने चाहिए? अंडरस्टैंडेबल। टैक्सेस क्या होने चाहिए? अगर हमारा टैक्स अंडरस्टैंडेबल है तो जाएं, फिर सिलेबस खत्म हो गया। अगर आप कहते हैं हमारा लॉ भी अंडरस्टैंडेबल है तो फिर जाएं, सिलेबस खत्म हो गया। बहरहाल टैक्सेस क्या होने चाहिए? The burden of taxes should be distributed in proportion of ability to pay. ये भी पढ़ा है टेबल 102 प्रोग्रेसिव टैक्स, टेबल 102, वही बातें बार बार आ रही हैं। Tax should be payable in cash, क्योंकि चेक डिसऑनर हो जाते हैं, इसलिए टैक्स कैश में पे होना चाहिए। It means a payment through cross check should should also be, should not be accepted. तो क्रॉस चेक से पेमेंट एक्सेप्ट ना हो। Tax should be voluntary in nature, जिसका दिल चाहे दे, जिसका दिल ना चाहे ना दे। वॉलेंट्री और मैंडेटरी, वॉलेंट्री और mandatory, mandatory, and payment should not be voluntary in nature. Tax should be collected at a convenient time. Tax should be collected at a convenient time. रात को दो बजे आके ठक ठक ठक, कौन आया जी? कमिश्नर आया, क्या लेने आया जी? टैक्स लेने आया। ये कन्वीनियंट टाइम तो नहीं है। तो tax should be collected at convenient time. किस टाइम आए? नौ दस बजे आए या आए ही ना? तो tax should be collected at convenient time की आपको एग्जांपल दी हुई है, जो आपके साथ वाले को याद है, आपको भूली हुई है कि 30 जून 2010 अगर हमारा ईयर एंड है तो मैंने कहा था कि इसका टैक्स आप जमा करवाएंगे 30 सितंबर 2010 को।
सितंबर तीन
तो 30 सितंबर 2010 को आप इसका जो है वो टैक्स जमा करवाएंगे। क्लियर? तो ये है tax should be payable at a convenient time. साल के बाद आपको तीन महीने मिलते हैं। Tax should be imposed by Arif Lohar, नहीं। Tax should be imposed by Inzamam ul Haq, नहीं, by state which has the power, which has the power over the banda to recover. Jurisdiction means power. That is, it should be imposed by parliament. Spelling याद करने के लिए parliament. It is levied for Shehbaz Sharif car. नहीं नहीं नहीं, it is levied for public purpose. आम लोगों के लिए लगना चाहिए ये tax. Taxes are imposed to support government to implement projects. Taxes should be charged on incomes, transactions और property.
The principles of a sound tax system. Fiscal adequacy क्या होता है? अपने पांव पे खड़े होना। फिस्कल एडिक्वेसी क्या होता है? अपने पांव पे खड़े होना। तो इतना टैक्स इकट्ठा हो जाना चाहिए कि रोजाना रोजाना आईएमएफ बाजी से जाके कर्जे ना मांगने पड़े। The sources of the sources of revenue should be sufficient to meet the expenses of government. Sources of revenue क्या है लिखें? इनकम टैक्स, सेल्स टैक्स, कई तरीके हैं रेवेन्यू के हुकूमत के पास। The sources of revenue should be अच्छी खासी टू मीट द खर्चे ऑफ गवर्नमेंट। खर्चे of government, sorry revenue of government should be capable of expanding. कैसे लिखें? डिविडेंड का रेट 15 से 16 हो जाए तो रेवेन्यू एक्सपैंड हो जाएगा। Revenue of government should be capable of expanding. Dividend का रेट 15 से 16 हो जाए तो रेवेन्यू गवर्नमेंट का एक्सपैंड हो जाएगा। कॉन्ट्रैक्ट करना है रेवेन्यू गवर्नमेंट ने अपना, तो डिविडेंड का रेट 15 से 14% कर दें, रेवेन्यू हुकूमत का कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा। एनुअली, हर साल, in response to variations in public expenditures. जो लोग पैसे खर्च कर रहे हैं, यानी कि सॉरी पब्लिक एक्सपेंडिचर मतलब होता है हुकूमत जो खर्चे कर रही है, सड़कें बनानी है ज़्यादा पैसे ले लें, सड़कें नहीं बनानी कम पैसे ले लें। तो जिस तरह जिस तरह गवर्नमेंट के खर्चों की जरूरत पड़ी है उस तरह रेवेन्यू बढ़ाना पड़े बढ़ा सकें, कम करना पड़े कम कर सकें। इक्वालिटी और थ्योरेटिकल जस्टिस हमने पढ़ लिया है, टेबल 1 और 2। Tax charge must be based upon the ability of citizen to pay. Admin feasibility, tax laws should be clear and plain. Plain cake खाया भी जल्दी जाता है, हजम भी जल्दी हो जाता है। Tax laws should be clear and plain to tax payers. Capable and non trained, non trained well trained. Public officer कौन है? कौमी, हमारा डियर कौमी, पूरा नाम क्या है कौमी का? कौमी श नर। तो tax laws should be clear and plain to tax payers, capable and well trained commissioner should enforce it, and time of payment should be रात के 2 बजे। Next, consistency and compatibility with economic goals. Consistency and compatibility with economic goals.
जिंदगी में पहले क्या सेट होते हैं? गोल्स, फिर उसके मुताबिक टैक्स कलेक्ट होगा। अगर सड़कों की ज़रूरत है, आपको हमने बुलाया नहीं था। अच्छा ये भी चीज़ है हमारे पास एक, ये हमारी अंग्रेज़ी क्यों नहीं समझ रहा? ये देखें, इसको सेलेक्ट करें और इसको, ये हमारी अंग्रेज़ी की नहीं टैक्स कलेक्ट, इसको सेलेक्ट करें। Practice will make us perfect. अच्छा जी, गोल सेट किया जाएगा, पहले सड़कें बनानी है, फिर उसके बाद टैक्स कलेक्ट किया जाएगा, फिर उसके बाद क्या किया जाएगा? टैक्स कलेक्ट किया जाएगा। अगर गोल सेट किया गया सड़कें बनानी है, टैक्स भी उसके मुताबिक कलेक्ट होगा। अगर गोल सेट किया गया कि सेहत देनी है जी, तो उसके मुताबिक टैक्स कलेक्ट किया जाएगा। जी जी बताएं, बताएं जी, बताएं जी, जी बताएं। तो ये है जी, पहले गोल सेट किया जाएगा, उसके मुताबिक टैक्स कलेक्ट किया जाएगा। जाने दे, जाने वाले, जाने वाले को रोक सकते हैं वैसे, रोक सकते, ऐसी कोई मसला नहीं कि रोक नहीं सकते। दरवाज़ा बंद कर दें, चाबी गायब, मेहमान घर ही बैठे रहेंगे। Tax laws should be consistent with economic goals of government. जो गवर्नमेंट का गोल होगा उसके मुताबिक गवर्नमेंट टैक्स कलेक्ट करे। जो गवर्नमेंट का गोल होगा उसके मुताबिक टैक्स कलेक्ट करे। पहले गोल बनाएं फिर गोल करें। The goal of the government is to goal the पैसे ऑफ पब्लिक, नहीं, the goal of the government is to provide the basic services. Goal government का सीए कराना नहीं है, आपको बेसिक सर्विसेज देना मकसद है फॉर मैंगो पीपल, आम लोग।
हो सकता है कोई बंदा ये लेक्चर उस वक्त ले रहा हो जिस वक्त मैंगोज आ चुके हों मार्केट में। हो सकता है कोई ये सुन रहा हो कि ईद आने वाली है तो बड़ी ईद के करीब ये लेक्चर ले रहा हो। ऑनलाइन ने भी दुनिया बदल दी है। ओके, मुझे बताएं, आप दुकानों पे जाते रहते होंगे, वैसे तो बाज़ारों में, बाज़ार शैतान के घर हैं, कम से कम जाना चाहिए, तो वैसे आप दुकान पे जाते रहते होंगे, बहुत ज़रूरत के दर्जे में जाया करें और फिर वापस आ जाया करें, विंडो शॉपिंग के लिए तो बिल्कुल ना जाया करें। तो आप दुकान के ऊपर जाते होंगे तो दुकान पे मुझे बताएं कि इनकम टैक्स आपको बिल पे लिखा हुआ नज़र आता है या सेल्स टैक्स लिखा हुआ नज़र आता है? सेल्स टैक्स लिखा हुआ नज़र आता है बिल पे, पक्की बात है। इनकम टैक्स तो बहुत रेयर शायद किसी ने बिल पे लिखा हुआ देखा होगा, मेरे ख्याल से इधर जितने बच्चे बैठे हैं उन्होंने सेल्स टैक्स ही बिल पे लिखा हुआ देखा होगा। इस वजह से सेल्स टैक्स को डायरेक्ट टैक्स नहीं कहते, इनडायरेक्ट टैक्स कहते हैं, क्योंकि हुकूमत दुकानदार को कहती है कि दस हजार वाली चीज आप, बल्कि एक लाख वाली चीज एक लाख सत्रह हजार में बेचो, सत्रह परसेंट टैक्स है सेल्स टैक्स का रेट है, शायद आपको पता हो। तो गवर्नमेंट कहती है लाख वाली चीज बेचो एक लाख सत्रह हजार में, तो दुकानदार कहते हैं मैं अपनी पॉकेट से सत्रह हजार नहीं पे कर सकता। फिर दुकानदार क्या करता है, जब हमें बिल बना के देता है तो लाख बिल, बिल पे लिखता है, जमा डालता है सेल्स टैक्स सत्रह हजार और फिर हमसे एक लाख सत्रह हजार लेता है। तो सेल्स टैक्स बताएं दुकानदार अपनी पॉकेट से पे करता है या हमसे लेके गवर्नमेंट को पे करता है? हमसे लेके गवर्नमेंट को पे करता है, इसलिए सेल्स टैक्स को क्या कहते हैं? इनडायरेक्ट टैक्स। फिर पूरा साल गुजरता रहता है, गुजरता रहता है, दुकानदार सेल्स टैक्स हमसे लेके हुकूमत को जमा कराता रहता है, फिर हम जाते हैं चीज खरीदते हैं, फिर हमसे लेके गवर्नमेंट को जमा कराता है। जब साल का एंड आता है तो फिर हुकूमत आके इस बंदे से सवाल पूछती है, तू बता तूने कमाया कितना? ये बंदा कहता है मैंने इतना कमाया। फिर हुकूमत कहती है तेरे पे टेबल वन और टू लगेगा। अब ये जो टैक्स है ये इनकम टैक्स है। ये टैक्स जब हुकूमत इससे मांगती है ना, तो ये बंदा कहता है ये भी मैं कस्टमर पे डालने लगा हूं। हुकूमत कहती है नहीं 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 नहीं, ये आपने कस्टमर पे नहीं डालना, बिल में डाल के ये आप अपनी पॉकेट से पे करें। इसलिए डायरेक्टली जो टैक्स पे किया जाता है दुकानदार पे करते हैं वो कौन सा टैक्स है? इसलिए इनकम टैक्स बिलों पे लिखा हुआ नजर नहीं आएगा। अगर कभी आपको बिलों पे इनकम टैक्स लिखा हुआ नजर आ गया तो वो भी शायद एक छोटा मोटा कॉन्सेप्ट है, बट वो आप सीए फाइनल में पढ़ेंगे। जी
सर उसकी इनकम में वो वन लाख कंसीडर करेंगे एक लाख सत्रह ही कंसीडर।
यार, असल में ना इनकम टैक्स भी दुकानदार जो है ना क्या कहते हैं वो, वो हम एक लाख ही कंसीडर करेंगे। इनकम टैक्स भी दुकानदार ना हमसे ही लेते हैं, लेकिन वो बिल पे डाल के नहीं लेते, चीज महंगी करके ले लेते हैं। असल में जाहिर बात है दुकानदारों को पता है हमने कुछ ना कुछ तो बचाना है अपने लिए भी, लेकिन बिल पे लगा के जो टैक्स हमसे लिया जाता है that is called as sales tax, that is called as indirect tax. दुकानदार डायरेक्टली पे नहीं कर रहा, हमारे जरिए पे करा रहा है। और जो दुकानदार डायरेक्टली अपनी जेब से पे कर रहे हैं that is called as income tax. असल में वो टैक्स है कि दुकानदार घर पैसे लेके जा रहा था तो हुकूमत ने कहा ये घर पैसे ना लेके जाओ, हमें कुछ टैक्स जमा करवाओ। अब ये हमारे से बिल पे डाल के बर्डन नहीं शिफ्ट कर सकता।
अच्छा, इरादे तो आपको पता चल ही गए होंगे मेरे, अगला सफ़र रह गया पीछे तो। अच्छा, तो ये जो टैक्सेस है ना मेरे भाई, ये दो किस्म के हैं, डायरेक्ट टैक्सेस और इनडायरेक्ट टैक्सेस। डायरेक्ट टैक्सेस दो हैं, number one income tax and number two capital value tax. और इनडायरेक्ट टैक्सेस तीन हैं, sales tax, custom duty and federal excise duty. Income tax हमारे सिलेबस में साठ नंबर का है, कैपिटल वैल्यू टैक्स हमारे सिलेबस में खाली एक लाइन है जो आपको नजर आ रही है। सेल्स टैक्स हमारे सिलेबस में ये तीन लाइनें नहीं है, सेल्स टैक्स के हमारे सिलेबस में दो तीन चैप्टर हैं जो तीस नंबर के हैं, तो खाली ये दो तीन लाइनें नहीं है, इनके पीछे आगे पूरे पूरे चैप्टर हैं। कस्टम ड्यूटी हमारे सिलेबस में नहीं है, ये साढ़े तीन लाइन हमें मजबूरन याद करनी पड़ेगी फिर भी। सिर्फ इसका ब्रीफ इंट्रोडक्शन हमारे सिलेबस में है, कस्टम एक्ट का, फेडरल एक्साइज ड्यूटी का और कैपिटल वैल्यू टैक्स का। तो इनकम टैक्स वाली बात तो मुझे पढ़ने की जरूरत नहीं है, आपको पता है कि पांच हेड्स ऑफ इनकम है और हर साल आपने टैक्स देना होता है। Capital value tax, capital value tax on different transaction such as transfer of immovable property और ट्रांसफर ऑफ राइट। कितने लोगों ने सीवीटी का लफ्ज सुना हुआ है? जरा हाथ खड़ा करके बता दें, सीवीटी का कभी अखबार में या दाएं बाएं लफ्ज सुना हो। सीवीटी होता है प्रॉपर्टी के ऊपर टैक्स। पांच मरले का घर बेचें सीवीटी टैक्स देना है, दस मरले का बेचें सीवीटी देना है। ये in addition to income tax है, क्योंकि आपको याद है मैंने कहा था घरों को बेचने पे इनकम टैक्स भी लगता है, और अगर घर चार साल बाद बेचे फिर कोई टैक्स नहीं है इनकम टैक्स वाला। तो घर बेचने पे दो टैक्स लगते हैं, number one income tax and number two capital value tax. Capital value tax एक टैक्स है, अगर आप कभी एलडीए के दफ्तर में जाएं घर अपने नाम लगवाने तो ये आपको पे करना पड़ता है। तो बस इस हद तक याद कर लें, ये एक लाइन है सादा सी। भाई तू देख नहीं रहा आज क्या हो रहा है, इधर देख, इधर देख, देखी देखी देखी, आज उसको भी पता है हम वेले हैं। कैपिटल वैल्यू टैक्स ये देखी, ऑटो पे लगा हुआ काम है, वेले होते हुए एक चैप्टर खत्म हो गया, उसको ये रोना है। अच्छा, capital value tax on different transactions किस किस पे लगता है? Number one transfer of immovable property, transfer of rights of property, ये वही चीज है, transfer of rights of property. Sales tax की ये तीन लाइनें मैं नहीं पढ़ाऊंगा क्योंकि सेल्स टैक्स की ये तीन लाइनें बड़ी डिटेल से डिस्कस होंगी जब हम सेल्स टैक्स के चैप्टर बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस करेंगे। कस्टम ड्यूटी, ये कस्टम ड्यूटी के बड़े बम्बास्टिक किस्म के रेट हैं। दो रेट आजकल पाकिस्तान में चल रहे हैं, फिफ्टी परसेंट और थर्टी परसेंट और थर्टी फाइव परसेंट, दो रेट पाकिस्तान में चल रहे हैं, फिफ्टी परसेंट और थर्टी फाइव परसेंट। अगर आप करोड़ रुपए की गाड़ी कोई मंगवाते हैं तो हो सकता है हुकूमत पचास लाख आपसे मौके पे ले ले। तो अब आप कहेंगे करोड़ वाली गाड़ी मुझे डेढ़ करोड़ में पड़ी, इंपोर्ट, इंपोर्ट करते हैं आप, तो कस्टम ड्यूटी बाहर से मुल्क से जो चीज़ें आती हैं या बाहर जो मुल्क चीज़ें बेचते हैं उन पे लगती है। तो custom act in Pakistan specifies import and export duties on certain goods. हुकूमत का अच्छा खासा रेवेन्यू आजकल इससे इकट्ठा हो रहा है। The rate of custom duties determined by socio economic factors. Socio economic factors, कुछ मुल्कों में जो चीज़ें ज़रूरी होती हैं उनके लिए रेट कम हो जाते हैं, जो चीज़ें गैर ज़रूरी होती हैं जैसे चॉकलेट खाना गैर ज़रूरी चीज़ है उसके लिए रेट बढ़ जाता है, फ्रूट चाट के लिए कम हो जाता है। Under this act high rate is applied on luxury गाड़ियां as well as less scheme less essential goods, जिनकी जरूरत नहीं है चीज़ों की। अब आप पिलोज इंपोर्ट करें, यार अमेरिका का पिलो पागल है यार तुम, रशीद की दुकान से ले ले जाके। The import tariff, import tariff होता है import tax. Import tax on plant is lower than that of consumer goods. इसका मतलब बताएं, import tariff on plant is lower than that of consumer goods, इसका मतलब बताएं। डंडा हाथ में है, जल्दी इसका मतलब बताएं। कैपिटल गुड्स कौन सी, मसलन प्लांट एंड मशीनरी, इन पे टैक्स क्यों कम होगा? जाहिर बात है अगर आप गाड़ी मंगवाएंगे तो हुकूमत को गुस्सा चढ़ेगा, अगर गाड़ी वाला प्लांट मंगवाएंगे तो फिर तो आप आगे लोगों को नौकरियां देके पाकिस्तान में गाड़ियां बना रहे होंगे ना, फिर तो हुकूमत को गुस्सा नहीं चढ़ेगा, फिर तो चढ़ी भी तब भी उतर जाएगी। तो इंशाल्लाह कल घर वालों की सारी तप तुप आप पे उतर जाएगी, चढ़ी हुई भी, जब इंशाल्लाह आप पास होके दिखाएंगे। तो इन परसों, अच्छा, the import tariff on industrial plant and machinery, एक साहब के पैंतीस नंबर आए तो उनके वालिद साहब मिठाई ले आए क्योंकि उनको पता नहीं था कि पचास वाला पास होता है, उन्होंने समझा तैंतीस वाला पास होता है। ओके, तो इंशाल्लाह आपके मैसेज में तो नंबर नहीं आएंगे। The import tariff on industrial plant, C R N number आएगा। The import tariff on industrial plant and machinery is lower than that of consumer goods. Consumer goods, cosmetics, बला बला जो भी समझ लें आप। तो अगर आप एज it is क्रीमें मंगवाए ना बाहर के लगाने के लिए अपने ऊपर, तो फिर उस पर टैक्स आपको हैवी देना पड़ेगा, ठीक है, धुल के तो वही लात हो जाए। अच्छा जी, फेडरल एक्साइज ड्यूटी, अगली कौन सी ड्यूटी है? Federal excise duty.
Under Federal Excise Act tax is charged at specified rate on goods purchased. अच्छा जी, तीन चीजों पे ये ड्यूटी लगती है। नंबर वन, बस बस खत्म हो रहा है चैप्टर, देखें देखें इधर, चीजें प्रोड्यूस करने पे, जबरदस्त है, चीजें इंपोर्ट करने पे और सर्विसेज प्रोवाइड करने पे। तो तीन चीजों पे ये टैक्स लगता है, प्रोडक्शन, इंपोर्ट और सर्विसेज प्रोवाइड करने पे। The base on which tax is charged may be value, may be their retail price, जो चीज के ऊपर लिखी होती है, मे बी देयर वजन, किसी भी बेस पर टैक्स लग जाता है। Classification of goods is done as per the harmonized commodity description and coding system. ये जी harmonized commodity description and coding system आपके सामने है। मिसाल के तौर पे आपने कपड़े, कपड़े इंपोर्ट करने हैं तो शर्ट का कोड होगा 101, जीन्स का कोड होगा 102, बनियान का कोड होगा 103। तो इट डिपेंड्स अपॉन दी। और अगर आपने खाने की चीज़ें इंपोर्ट करनी है तो जूसेस पे कोड होगा 201, ईटेबल्स पे कोड होगा 202। इसी तरह, अ, अगर आपने जो है वो इंपोर्ट करनी है गाड़ियाँ, तो बड़ी गाड़ियों का कोड होगा 301, दरमियानी गाड़ियों का 302। तो ये कोडिंग है। इस कोडिंग सिस्टम के तहत सारी लिस्टें बन चुकी हुई हैं। बस जैसे ही आप चीज़ इंपोर्ट करते हैं तो इस कोड में जाके आपका चीज़ कोड आइडेंटिफाई कर लिया जाता है और फिर आपको चीज़ हुकूमत इंपोर्ट करने की इजाज़त दे देती है और फिर उस पर उसके अकॉर्डिंगली टैक्स लग जाता है, जिसे आप रोल नंबर भी कहते हैं क्लासेस में। हर क्लास के बच्चों को अलग रोल नंबर असाइन है। सिमिलरली यहाँ भी अलग कोड्स असाइन है चीज़ों को। लेकिन इसका सिस्टम का नाम बड़ा मुश्किल सा है, ये आपको अकेले में बैठ के घर में फ्रिज के पास याद करना पड़ेगा। क्या नाम? Harmonized commodity description and coding system. ये जो कमोडिटीज है ना, इनकी डिस्क्रिप्शंस दे दी गई हैं, फिर डिस्क्रिप्शन देने के बाद इनको कोड्स दे दिए गए हैं और ये सारा सिस्टम एक हार्मोनाइज्ड तरीके से चल रहा है। इस तरह को याद कर लें बस। कमोडिटीज के नाम रख दिए गए हैं, फिर उनको कोड दे दिए गए हैं और ये सारा सिस्टम एक हार्मोनाइज तरीके से चल रहा है। और एक्सपोर्ट्स आजकल पाकिस्तान में 0% के ऊपर जा रही हैं। Exports are charged to tax at the rate of 0%। अच्छा, जब ये सारा चैप्टर याद कर लेते हैं ना बच्चे, तो आखिरी सफ़े पे आके ना बच्चे याद करने के बजाय ना मैसेज करते हैं, टीचर का नंबर इधर से ढूंढ के ना, सर ये भी याद करना है, यानी वो ये समझ रहे होते हैं कि मैसेज आएगा कि याद नहीं करना। बुक के अंदर ऐसे ही शौक पूरा करने के लिए डाला हुआ था। तो भाई आई कैप की किताब में है, माना कि अभी तक टेस्ट नहीं हुआ, लेकिन हो सकता है 6-7 साल से टेस्ट नहीं हुआ, हो सकता है इसी साल टेस्ट होना हो, मुझे नहीं पता ये टेस्ट होना है या नहीं होना। मैं तो इतना बता सकता हूँ ये सिलेबस में है।
तो history of tax laws in Pakistan, history of tax laws in Pakistan. अब सवाल ये राइज होता है कि टैक्स जो है वो किस जमाने के अंदर लगना शुरू हुआ था और उसकी क्या तारीख है। तो कहते हैं पाकिस्तान में पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड टैक्स लगाता है। In Pakistan federal government has a right to collect tax on income of a person. कहते हैं ये जो मॉडर्न टैक्स है ना, किताब को हाथ लगा के देखें, फील हुआ मॉडर्न टैक्स, वापस आ जाएं। The history of modern tax came from 1860। कहते हैं ये कहानी बहुत पुरानी है, ये ना दादाजी के जमाने की आपकी, उस वक्त तो आपके दादाजी कहते हैं पैदा भी नहीं हुए होंगे 1860 के अंदर, उस वक्त तो आपके परदादा भी नहीं होंगे, शायद लकड़ दादा उस वक्त आपके हों। तो ये कहते हैं आपके लकड़ दादा के जमाने की कहानी है। पाकिस्तान बनने से पहले income tax was introduced for the first time in 1860। 1860 में पहली दफा इनकम टैक्स इंट्रोड्यूस हुआ था। बरतानिया की जो एम्पायर थी उसने सबसे पहली दफा टैक्स इंट्रोड्यूस किया 1860 में, क्योंकि आपस के फड्डे फुड्डे करके पैसे पुसे खत्म हो गए थे इनके पास, तो लड़ाइयाँ लड़ाइयाँ आपस में करते रहते थे, छेड़खानी, एक दूसरे को हल्का फुल्का छेड़ा, फिर वो छिड़ गई बात, तो पैसे खत्म हो गए चक्कर में। तो इधर भी कुछ बंदे चले गए, उधर भी कुछ बंदे मट्टी में चले गए, तो ये टैक्स रिपील हो गया था 1865 में। 1865 में इस टैक्स को खत्म कर दिया गया। फिर 1886 के अंदर कुछ लोग सर जोड़ के बैठे जुए, sorry, tax was introduced and it was imposed on traders. ये सिर्फ दुकानदारों पे लगा था, यानी इनकम फ्रॉम बिजनेस कमाने वालों पे, लेकिन कुछ सूबों में लगा था सिर्फ ये। Its basic scheme still survives today, और इसकी असल हैयत आज तक मौजूद है। यानी बिजनेस के चैप्टर में तकरीबन कहता है वही चीजें आप पढ़ोगे जो 1886 के अंदर आपके लक्कड़ दादा पढ़े थे सीए करते हुए। नहीं था सीए, एफए वाले कोई सीए समझ आता था। It introduced the definition of agriculture income, इसने एग्रीकल्चर इनकम की डेफिनेशन दे दी, and it was made exempt from tax, and this exemption is applicable till now. अभी तक ये एग्रीकल्चर इनकम माफ है। फिर दोबारा थोड़े से पंगे पुंगे किए, छेड़ा छाड़ी की एक दूसरे के साथ, फिर दोबारा जब जंग हुई तो गवर्नमेंट को फिर और ज्यादा पैसों की जरूरत पड़ी। जंग में बंदे भी जाते हैं, पैसे भी जाते हैं। सो इन 1916 for the first time progressive rates of tax were introduced. पहली दफा टेबल 1 2 टाइप को टेबल लगाए गए। गवर्नमेंट थॉट that, government ने बैठे बैठे सोचा that flat rates are not justified, जैसे डिविडेंड का रेट फ्लैट है, flat rates are not justified and the amount of tax लगा should depend upon the income of the earner. For collecting additional resources a super tax was लगा इन 1917, और एक सुपर टैक्स भी लगा दिया गया 1917 में, क्योंकि पैसे फिर भी पूरे नहीं हो रहे थे, छेड़खानी जंगों में ज्यादा शुरू हो गई थी।
The most comprehensive law was 1922 का लॉ। इस वक्त कायदे आजम जो है वो आला तालीम हासिल करने के लिए कहाँ गए हुए थे?
इंग्लिश
इंग्लिस्तान गए हुए थे। इस वक्त कायदे आजम आला तालीम हासिल करने के लिए इंग्लिस्तान गए हुए थे, पीछे से इनकम टैक्स लॉ बन गया। The most comprehensive law was 1922 in which income tax and super tax were consolidated. Income tax और सुपर टैक्स कंसोलिडेट हो गए, थोड़ा जिंदगी को बदलते हैं नए रंगों से। Rates to be decided every year through finance act. अब रेट्स हर साल डिसाइड होते हैं। जो टेबल वन और टू है ना आपका, ये हर साल चेंज होता है। ये टेबल वन और टू सेम नहीं रहता, ये हर साल चेंज होता है। आजकल भी ऐसा ही है, पिछले साल सिर्फ चेंज नहीं हुआ, वरना तकरीबन हर साल ये टेबल वन और टू चेंज हो जाता है। In certain cases tax withholding was made mandatory. Certain cases में टैक्स विद होल्डिंग मैंडेटरी हो गई। मिसाल दे दें, डिविडेंड पे टैक्स कटता है और सैलरी पे टैक्स कटता है, तो डिविडेंड और सैलरी पे टैक्स कटना मैंडेटरी हो गया। डिविडेंड मिसाल लिख लें, ज्यादा ही मूड में आ जाते हैं आप लोग। डिविडेंड पे टैक्स कटना मैंडेटरी हो गया। असेसमेंट होता है टैक्स कैलकुलेशन, असेसमेंट होता है tax calculation. Reopening of tax calculation was allowed. क्या मतलब? ऑडिट, ऑडिट, रीओपनिंग का मतलब है audit. Reopening of tax calculation was allowed. तो एफबीआर वाले ऑडिट कर सकते हैं आपका, जो भी एफबीआर 1922 में कोई था पता नहीं। एफबीआर का ऑडिट कौन करता है? अब्बू आपसे पूछ सकते हैं आप क्यों लेट आए हो? सर अब्बू को कौन पूछेगा? ऐसे सवाल ना पूछा करो, खुदा का खौफ करो। चलो आगे, हद हो गई यार। आफ्टर इंडिपेंडेंस, आफ्टर इंडिपेंडेंस, इंडिपेंडेंस के बाद, अच्छा जो दुनिया के कानून हैं ये बड़े लिमिटेड से हैं असल में। आ, अगर एक बंदे ने एक को कत्ल कर दिया तो उसको सजाए मौत होगी, और एक बंदे ने हज़ार को बम फाड़ के कत्ल कर दिया उसको भी सजाए मौत होगी। तो इसलिए ये जो अंग्रेज़ों ने कानून बनाए हुए अपने, बहरहाल एक आगे अल्लाह का भी कानून है, फिर वहाँ जाके अल्लाह एक वाले को ज़रा अलग प्रोटोकॉल देगा और हज़ार वाले को अलग। तो इसलिए सही जो मैदान कायम होगा ना वो उधर ही होगा, दुनिया वाले तो कोशिश ही कर सकते हैं। आफ्टर इंडिपेंडेंस, जब आज़ाद हो गए, कायदे आज़म उधर रह गया, नेहरू उधर रह गया। जब आज़ाद हो गए एक दूसरे से तो government of Pakistan adopted this act. Government of Pakistan ने ये बच्चा अडॉप्ट कर लिया। कौन सा वाला? ये वाला बच्चा अडॉप्ट कर लिया गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने, 1922 वाला। ठीक है जी।
और 1979 तक भुट्टो के जमाने में या लियाकत अली खान किसके जमाने में? जियाउल हक। हिस्ट्री भाई की बड़ी मजबूत है। तो अच्छा, टिल 1979, 1979 तक जिस वक्त कायदे आजम और अल्लामा इकबाल दोनों जो है वो अल्लाह को प्यारे हो चुके हुए थे, तो इन दोनों के जाने के बाद हमने सोचा कि यार कुछ नया होना चाहिए। तो 1922 के लॉ को हमने बदल के 1979 का लॉ ले आए, इरिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कि कायदे आजम और अल्लामा इकबाल ने 1922 का पसंद किया था इंडिपेंडेंस के वक्त, लेकिन हमने कौन सा पसंद किया उनके जाने के बाद? 1979 का। Resultantly the act become a complicated law. लेकिन कायदे आजम और अल्लामा इकबाल को शायद पसंद नहीं आया उनकी रूहों को, तो ये बहुत मुश्किल होता गया लॉ, लोगों को समझ ही नहीं आया। फिर आया मुशर्रफ 2001 में। मुशर्रफ ने कहा कुछ नया होना चाहिए ताकि कायदे आजम और अल्लामा इकबाल की रूह को हम तस्कीन पहुंचा सके। Keeping in view the difficulties, difficulties को सामने रखते हुए बहुत ज्यादा मसले हो गए थे। Keeping in view the difficulties, the government promulgated a new law. Income Tax Ordinance 2000 1979 फारिग हो गया। This law was amended through number of Finance Act and after 23 साल ऑफ इट्स एग्जिस्टेंस, और पुराना लॉ 1923 साल तक मौजूद रहा। फिर मुशर्रफ ने ऑस्ट्रेलिया से एक बंदा बुलवाया था 2001 में जिसने ये लॉ लिखा था। फिर ये 2001 वाला लॉ आपके सामने आ गया। The fundamental change introduce was, इसमें जो सबसे बड़ी चेंज आई थी वो थी introduction of regime of universal self assessment. Universal self assessment scheme introduce की गई थी। यूनिवर्सल सेल्फ असेसमेंट स्कीम का मतलब लिखें, सेल्फ असेस मतलब है टैक्स पेयर सच बोल रहा है। सेल्फ असेस मतलब है टैक्स पेयर सच बोल रहा है। सेल्फ असेस का क्या मतलब है? टैक्स पेयर क्या बोल रहे हैं? इधर देखिए, इधर देखिए। <laughs> अच्छा चलें, तो यूनि ओ, ये, ये देखिए बदल भी गई है, जबरदस्त हो गई है। ये देखिए, देखिए, नहीं, नहीं, नहीं। तो यूनिवर्सल सेल्फ असेसमेंट स्कीम बोलें क्या बनेगा इसका फिर? टैक्स पेयर सच बोल रहा है। असल में ना पहले ये होता था कि बंदे कम होते थे तो ऐसी सूरत में सबको ऑडिट करना आसान होता था, तो हुकूमत सबका टैक्स एक दफ़ा चेक कर लेती थी, जितने भी बंदे आते थे टैक्स जमा कराने। कुछ थोड़े गिने चुने आते थे, कोई भुट्टो आ जाता था, उसका भाई आ जाता था, और आ जाते थे, तो गिने चुने लोग टैक्स जमा कराने आते थे, उनको ऑडिट करना आसान होता था। लेकिन जब बंदे बढ़ते गए तो फिर हुकूमत ने कहा एज्यूम कर लो टैक्स पेयर सच बोल रहा है। अब सिर्फ गिने चुने लोगों का ऑडिट होता है, सबका ऑडिट नहीं होता। लेकिन ये जो यूनिवर्सल सेल्फ असेसमेंट स्कीम जो है ना, आपको बड़ी डिटेल से पढ़ाई जाएगी सेक्शन 120 में, चैप्टर 15 में। ये स्कीम होती क्या है? दिस लॉ हैज, ओहो, this law has all, This law has also been amended through number of finance acts and changes are still going on. Changes अभी तक हो रही हैं। क्लियर? सारे पास पेपर्स करने हैं, सारे पास पेपर्स, जल्दी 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 जल्दी। एक बार हेडिंग्स रिवाइज कर लें या पास पेपर शुरू करें? हेडिंग्स रिवाइज कर लें, हेडिंग्स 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 हेडिंग्स। पहले टैक्स की डेफिनेशन थी, दूसरी non revenue objectives of tax, तीसरी tax as means for basic structures, kinds of taxes या structure of taxes, principles for levy of tax, characteristics of tax laws, tax, the principles of a sound tax system, types of taxes, direct taxes और indirect taxes. The primary objective of tax system is to collect. You are required to list the non-revenue objectives. बताएं जल्दी, नॉन रेवेन्यू ऑब्जेक्टिव्स। चौदह निकात तो नहीं लिखेंगे कायदे आजम के कि सिंध को किससे अलग कर दिया जाए? पाकिस्तान से, कराची से, पता नहीं कौन सा पंद्रहवां नुकत निकाल लिया। तो क्लियर? तो ये लिख के आएंगे ये बारह पॉइंट्स। अच्छा, एक दफा आई कैप जज्बाती हुआ था, उसने तीन चैप्टर तीस नंबर के कर दिए थे। पहला चैप्टर भी दस नंबर का, दूसरा भी दस नंबर का, तीसरा भी दस नंबर का। तो तब हर चैप्टर से दस दस नंबर का सवाल आया था। लेकिन उसके बाद आई कैप का एहसास हुआ कि तीनों चैप्टर में से भी दस नंबर आ जाए, बड़ी बात है। State any five ways through which taxes can be used for development of a country. ये वाला डेवलपमेंट वाला दूसरा सफा, शौक से मुतवज्जे है ना, बिल्कुल समोसे पकौड़ों की तरह देखें इसको। Next, briefly explain any three indirect taxes applicable in Pakistan. ये तो आप कोई नहीं मसला दिखाने के, आप समझ जाएंगे। Besides financing government operational expenditure, हुकूमत के खर्चे पूरे करने के साथ साथ टैक्स को इस्तेमाल किया जाता है एक आले के तौर पे कि ये कौमी और सारे मफाद के लिए हमें हेल्प कर सके। आप जरा बता दो, कहते पीछे वाली बात छोड़ो, ये जरा सुन लो, फाइव नॉन रेवेन्यू ऑब्जेक्टिव्स बता दो। <laughs> कर रहे हैं, छेड़ा तो ना करना यार। List any five non revenue objectives of tax. तो बारह में से कितने बताने हैं? पांच। बारह में से पांच बताने हैं। अगला सवाल, टैक्सेस आर, ये ये पढ़ लिया पांचवा। Taxes are primary revenue yielding tools for government. Government सबसे ज्यादा रेवेन्यू टैक्स से इकट्ठा करती है। You are required to state any three non revenue objectives which the government achieve by imposing tax. वही बारह में से तीन। Briefly explain indirect taxes applicable in Pakistan. अच्छा, ये जरा जरा बताएं आप, ये जरा बताएं, इसमें से कुछ तो आप खुद ही सोच लेंगे, कुछ मैं बता देता हूं। High rate on high income, fair distribution of wealth भी हो जाएगा ना इसका। High rate on high income, पता नहीं भाई कि आपने क्या सोल्यूशन में लिखा हुआ है, मैं जरा देख लूं। High rate on high income, Reduce inequalities in distribution of wealth. High rate on import of luxury goods, discourage import या इनकरेज लोकल प्रोडक्शन, जो मर्जी नाम लिखें दोनों चलेंगे। इसने क्या लिखा हुआ है? Reduce import. Tax credit on donation to import the culture of, uh, tax credit on investment in shares. अच्छा, इसके ना दो ऑब्जेक्टिव हैं। एक इसका ऑब्जेक्टिव है कि आप की सेविंग्स डिस्करेज हों। एक बार याद रखिएगा, लॉ मेकर सेविंग्स को डिस्करेज करता है। सेविंग्स होती है घर पैसा पड़े, और इन्वेस्टमेंट्स को इनकरेज करता है। तो इन्वेस्टमेंट को प्रमोट करना भी इसका ऑब्जेक्टिव है या सेविंग्स को डिस्करेज करना भी इसका ऑब्जेक्टिव है। देखते हैं कौन सा लिखा हुआ है, टू प्रमोट इन्वेस्टमेंट्स। तो वही उसी में से लाइनें उठा रहा है वो। Creation of tax free zones, ऐसे इलाके जहां पे टैक्स नहीं होगा। सियालकोट में जैसे कुछ इलाके हैं जहां पे स्पोर्ट्स की चीज़ें बेची जाती हैं, उनसे हुकूमत ने टैक्स माफ़ किया हुआ है। इससे फ़ायदा क्या होगा? ऐसे जोन्स बनेंगे, वहाँ लोगों को नौकरियां मिलेंगी और सब कुछ। To encourage business concerns to establish business units that will bring employment opportunities. Tax on individuals and companies, इसका कोई मकसद नहीं है, रेवेन्यू लेना सिर्फ मकसद है, to generate a revenue. Tax on certain transactions not made through banking channel, इसका मतलब मैंने बताया था अभी, याद हो शायद, डॉक्यूमेंटेशन ऑफ इकोनॉमी, यानी कि जो चीज़ें जा रही हैं वो पता चले, ऐसी ना हो कि शहबाज शरीफ कहे ये पैसा मेरे पास कहाँ से आया, पता चले नवाज शरीफ ने इसको बैंक अकाउंट से ट्रांसफर किया या पैसे कैश में पकड़ाए हैं। ये आपको मिसाल अभी मैंने नहीं दी हुई, ये मैं आपको दे देता हूँ क्योंकि सेल्स टैक्स अभी हमने नहीं पढ़ा हुआ। सेल्स टैक्स में ना एक्सपोर्ट्स जीरो रेट है। सेल्स टैक्स में एक्सपोर्ट्स क्या है? Zero rate. अब आप मुझे फायदा बता दें इसका क्या होगा। एक्सपोर्ट्स एनकरेज होंगे, प्रमोशन ऑफ एक्सपोर्ट्स। ये आपको इसलिए नहीं समझ आना था क्योंकि आपने सेल्स टैक्स नहीं पढ़ा हुआ। तो सेल्स टैक्स में जीरो रेट की मिसाल है एक्सपोर्ट्स। बताएं जी three broad principles for levy of tax. ये भूल गए होंगे, जरा हेडिंग नजर मारें। Three broad principles for levy of tax, ये वाले हैं, ये वाले हैं principles for levy of tax. Three indirect taxes applicable, आसान है। Five ways by which tax can be used for development of country, ये डेवलपमेंट वाला। Question ten, four non revenue objectives हो जाएगा बारह में से। Three principles of sound tax system, ये पहली दफा आया। Three principles of sound tax system, ये किधर है, ढूंढने जरा। Three principles of sound tax system, ये चार में से तीन बताने हैं।
अच्छा, इस, इसको भी नजर मार लें। इंपोर्टेड गुड्स पे हाई रेट लगाने का मकसद डिस्करेज इंपोर्ट, जीरो रेट लगाने का मकसद इनकरेज एक्सपोर्ट। सेल्स टैक्स का रेट कम करना, इससे ना महंगाई कम हो जाती है असल में, रिड्यूस इन्फ्लेशन। सेल्स टैक्स का रेट सत्रह परसेंट है, कम कर देंगे तो महंगाई कम हो जाएगी। टैक्स हॉलीडे क्या होती है? टैक्स हॉलीडे मैंने बताया नहीं, लेकिन खुद सोचें जरा। टैक्स हॉलीडे, टैक्स माफ, टैक्स माफ, टैक्स हॉलीडे, टैक्स माफ। टैक्स माफ कर देना कंस्ट्रक्शन वालों को, इससे क्या फायदा होगा? तो इनकरेज कंस्ट्रक्शन बिजनेस, बस और क्या फायदा है। इसी में से लफ्ज उठा के आपने लिखने हैं। High rate on interest income, यार इंटरेस्ट इनकम भी ना एक तरह की सेविंग होती है, इन्वेस्टमेंट नहीं होती। वजह सुने क्यों? क्योंकि इंटरेस्ट इनकम का मतलब है कि आपने बैंक में पैसे रखवा दिए हैं, ना आप कोई बिजनेस कर रहे हो, ना कोई शेयर्स खरीद रहे हो, ना कोई कंस्ट्रक्शन का काम कर रहे हो, कोई प्रोडक्टिव काम नहीं कर रहे, आप घर वेले बैठे हुए थे, आपने बैंक में पैसे रखवा दिए, तो इसको भी सेविंग कहते हैं। तो सेविंग डिस्करेज करना है, सेविंग डिस्करेज करना, high rate of tax on interest income, saving discourage करना। सेविंग्स डिस्करेज की जाती हैं। सेविंग्स दो तरीके से होती हैं, अपने पास पैसे रख लें ये भी सेविंग है, बैंक में पैसे रखवा दें ये भी सेविंग है, दोनों सेविंग डिस्करेज हैं और इन्वेस्टमेंट्स इंकरेज की जाती हैं। Decrease in tax rate for online sales, तो इनकरेज ऑनलाइन सेल्स, बस खत्म। Tax credit on person employing fresh graduates, अगर आप टैक्स माफ कर दें फ्रेश ग्रेजुएट्स को रखने पे तो इससे फायदा क्या होगा? एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगी, वेल डन, एम्प्लॉयमेंट बढ़ जाएगी। और high rates on luxury items, discourage होगी लग्जरी आइटम्स की purchase. Allow expenditure on research, ये हम बिजनेस के चैप्टर में पढ़ेंगे। अलाउ एक्सपेंडिचर ऑन रिसर्च क्या मतलब है इसका? एक मिनट, कुछ लोग किताबें रख रहे हैं बैग में, उनको रखने में जरा, और रख ले यार। अच्छा, तो रिसर्च को खर्चे के तौर पे माइनस करने की इजाजत देना, इससे क्या फायदा होगा? इनकरेज होगी रिसर्च एंड डेवलपमेंट, लोग रिसर्च करेंगे।
लग्जरी आइटम्स को क्यों डिस्करेज किया?
लग्जरी आइटम्स को इसलिए डिस्करेज किया जा रहा है कि तो सादा सादा चीज़ों पर है, तूने क्या ऐसी कुर्सी लेनी है पाँच पाँच लाख के अंदर बैठो और नहीं, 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 वो, वो तो ठीक है ना, लेकिन लग्जरी आइटम्स पे टैक्स ज़्यादा लगा देते हैं। अमीर लोग हैं, अफोर्ड करते हैं करें, नहीं करते ना करें। जी भाईजान, एन किधर है? एन लिखा भी जा रहा है कहीं या नहीं? नहीं, इसको दूसरा वाला यहाँ से आएगा, किधर से आएगा? हाँ खुल गया ना वो वाला, हाँ ये, ये यहाँ से ऐसे हो रहा था, बताया ही नहीं आपने।
सर जी नंबर लिख दो।
दाल किधर है? पहली लो में, दूसरी में, तीसरी। अगर कायदे आज़म ईद पे मौजूद होते तो क्या कहते? काम काम और काम। तो ईद पे भाईजान काम करना है आपने, लुट मचा देनी है, पढ़ पढ़ के आपने लुट मचा देनी है, ठीक है। घर वाले हैरान हो जाएं और कहें ये देखो क्या ज़बरदस्त हज़ारों साल नरगिस रोती रही थी, आज आके मेरे बेटे की वजह से चुप हो गया। लुट मचा देनी है ईद पे पढ़ पढ़ के, सीरियसली बता रहा हूँ।
कोई पता देने का सीन नहीं
क्या?
ईदी देने का कोई सीन नहीं।
ओहो, अच्छा जी, तो मैं ये बात कर रहा था कि ईद पे काम करेंगे आप तो कामयाबी मिलेगी आपको, आप कामयाब हो जाएंगे।
जाम का
ये वो ऑप्शंस खुद ही दे रहे हैं आपको।
जाम बाम।
जाम क्या है, छोड़ना जाम। तो आ, ठीक है। अच्छा, ईद वैसे आ, उनके लिए कहते हैं बड़ा खुशी का दिन है जिन्होंने पूरे रमज़ान में नमाज़ें पढ़ी हैं तमाम से और पूरे रमज़ान में रोज़े रखे हैं, और उन्हीं को फिर अल्लाह खुशी देते हैं ईद के दिन। और ईद का मतलब ये नहीं है कि आप पूरे रमज़ान में अपनी मर्ज़ी करते रहे और अल्लाह के हुक्म भी तोड़ते रहे और आप समझें कि बड़ी खुशी का दिन है। तो फरमाया कि सबसे महरूम है वो शख्स जिसे रमज़ान का महीना मिल जाए और फिर भी अपनी मग़फ़िरत ना करा सके, यानी इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी उसको लाइफ टाइम मिली, पता नहीं अगले साल मिलनी है या नहीं मिलनी, और फिर भी वो अपनी मग़फ़िरत अल्लाह से नहीं करवा सका, तो बड़े अफसोस की बात है। बहरहाल still the time is there, आखिरी लम्हे रमज़ान के बाकी हैं, तो अभी भी इंसान तौबा कर ले अपने गुनाहों से और ये नीयत कर ले कि यार रमज़ान के बाद जो मेरी पोस्ट लाइफ है वो ऐसी बदली होगी कि अल्लाह उससे खुश हो जाएँ, तो अल्लाह इसके लिए ये ईद का दिन इंशाअल्लाह ईद का दिन ही बनाएंगे। ठीक है, क्लोज़ करो। अस्सलाम वालेकुम।